Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Centre, class 11th sociology और बुक टू चल रही है हमारी अंडरस्टैंडिंग society, जिसमें हम आज हम देखने वाले हैं Western sociologist में Karl Marx जी के बारे में। सो, हमारे जो Karl Marx भैया हैं, अगर आप इनका बैकग्राउंड देखो, इनके बारे में अगर आप समझना चाहो ना, तो आप इनको ऐसे समझो कि बहुत ही फिलोसफिकल बात करने वाले ये व्यक्ति हैं और इनकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी घटित हुई थी या जो भी सब चीज़ें थी उस हिसाब से उन्होंने क्या करा, उन्होंने बहुत सब चीज़ों को देखा, फेस किया और फिर उन्होंने अपनी एक फ़िलॉसफी बनाई। And that philosophy was based upon कि दो टाइप के लोग होंगे समाज में हमेशा, एक वो होंगे जिनके पास सारी चीज़ें होंगी और एक वो होंगे जिनके पास चीज़ें नहीं होंगी। टाइम टू टाइम उनका नाम बदलेगा, टाइम टू टाइम वो उनका एक तरीके से आप कह सकते हैं कि फ्रेम आउट बदलेगा। कभी वो फ्यूडल लॉर्ड हो सकते हैं और उनके यहाँ काम करने वाले सर्फ हो सकते हैं, या कभी वो इंडस्ट्रियलिस्ट उनके यहाँ काम करने वाले वर्कर्स हो सकते हैं। इस टाइप की उन्होंने थ्योरी बनाई थी। अब बायोग्राफी में हम देखें तो he was born on fifth May 1818 in Trier, जो कि पार्ट था प्रूशिया का। प्रूशिया कहाँ? Germany में। एंड उन वो जो थे वो बेटे थे एक प्रॉस्पेरस लिबरल लॉयर के, यानी कि अच्छा खासा पैसा था भाई उनके पास। उसके बाद उन्होंने लॉ स्टडी करा कहाँ पे? एट यूनिवर्सिटी ऑफ बॉन में, एंड उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन में, जहाँ पे he was much influenced by young Hegelians. अब 1841 में उन्होंने अपनी डॉक्टरल थीसिस पूरी करी थी फिलोसफी में, कहाँ से? फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ जीना से। 1843 में उनकी शादी होती है जेनी से, Jenny von Westphalen, और वो फिर पेरिस में मूव करते हैं। 1844 में वो Friedrich Engels से मिलते हैं, जो उनके लाइफ लॉन्ग फ्रेंड बन जाते हैं, मिस्टर एंजल्स। अब 1847 में उनको इनवाइट किया जाता है, invited by International Working Men's Association, ताकि वो प्रिपेयर कर सके एक डॉक्यूमेंट जिसमें वो एम्स, ऑब्जेक्टिव, ये सारी चीज़ें लिखें। And this was written jointly by Marx and Engels और पब्लिश किया गया था as a manifesto of the Communist Party 1948। 1849 में he was exile to England और वहाँ पे वो रहते हैं टिल डेथ। 1852 में उन्होंने एटीन्थ ब्रूमेयर ऑफ लुई बोनापार्टे ये पब्लिश करी थी। उसके बाद 1859 में a contribution to the critique of political economy publish करी थी। 1867 में Das Kapital जो उनकी बुक थी वो वॉल्यूम वन पब्लिश होती है। 1881 में उनकी वाइफ डेनी, जेनी की डेथ हो जाती है। 1883 दो साल बाद marks भी, marks की भी डेथ हो जाती है और उनको London हाईगेट सेमेट्री में बरी किया जाता है।
अब जो थे Karl Marx पैदा कहाँ पे हुए? Germany में, लेकिन उन्होंने लाइफ का अपना मेजॉरिटी ऑफ द वक्त कहाँ पे गुजारा था? ब्रिटेन में गुजारा था। अब उनके जो पॉलिटिकल व्यूज़ थे ना वो रेडिकल थे। रेडिकल इन द सेंस वो समाज से बहुत अलग सोच रहे थे अपने पॉलिटिकल व्यू के बारे में, एंड जिसकी वजह से उन्हें Germany से निकाल दिया गया था, फ्रांस से भी निकाल दिया गया था, बाद में ऑस्ट्रिया से भी निकाल दिया गया था। ऑल्दो जो Marx हैं ही स्टडीड फिलोसफी, लेकिन वो खुद को philosopher नहीं बोलते थे। बट अगर आप उनकी थ्योरीज पढ़ोगे ना, उनकी बातें पढ़ोगे, तो उसमें काफ़ी सारा फिलोसफी का टच आपको देखने को ईजिली मिल जाएगा। So he was a social thinker, वो एक सोशल थिंकर थे जिन्होंने एडवोकेट किया कि किस तरीके से ऑपरेशन या फिर एक्सप्लॉयटेशन जो हो रहा है उसको ख़त्म करना है। वो साइंटिफिक सोशलिज्म के बारे में बिलीव करते थे कि साइंटिफिक सोशलिज्म ही ये गोल अचीव कर सकता है, और जो एक तरीके से वो क्रिटिकल एनालिसिस करते थे कैपिटलिस्टिक society का, एक्सपोज कर सकते थे, वो एक्सपोज करते भी थे इनफैक्ट इनकी वीकनेसेस, और बताते थे कि ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन डाउनफॉल ज़रूर आएगा। Marx आर्ग्यू करते हैं कि जो human society है ना वो प्रोग्रेस हुई है डिफरेंट स्टेजेस से। किस तरीके से आप ये देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात करी थी उन्होंने। सबसे पहले था प्रिमिटिव कम्युनिज्म, बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसमें क्या था, उन्होंने बोला पहला जब स्टेट, स्टेज हुआ था ना, वो स्टेज नॉर्मल प्रिमिटिव कम्युनिज्म का था, यानी कि एक तरीके से यहाँ पे, अ, जो लोग थे ना वो सिर्फ फल वल तोड़ के खा लेते थे, कोई काम वाम तो आता नहीं था उन्हें, या बेसिकली बहुत ज़्यादा उनको ज्ञान नहीं था, उनका सिर्फ एक ही मकसद होता था कि हाँ ठीक है उन्हें ठीक ठाक से खाना वाना खाना है। तो ये प्रिमिटिव कम्युनिज्म था, यानी कि यहाँ कम्युनिटी में लोग रहते थे, यहाँ ऐसा नहीं था कि कोई बड़ा कोई छोटा, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। तो पहला स्टेज हमारी लाइफ का ये था। दूसरे स्टेज में स्लेवरी आती है। स्लेवरी का सेंस क्या बोला उन्होंने कि धीरे-धीरे लोगों ने टूल्स बनाना शुरू कर लिए। टूल्स मतलब पहले सिर्फ हाथों से काम होता था, फिर लेकिन धीरे-धीरे कुछ लोगों ने नए-नए तरीके के टूल बना लिए। अब आप ये देखिए जो टूल बनाए गए तो जिनके पास टूल हो गए वो ज़्यादा काम कर सकते थे, तो धीरे-धीरे वो society में उन्होंने रिसोर्सेज एक्यूमुलेट करना, इकट्ठा करना शुरू कर दिया। और अगर किसी एक के पास रिसोर्स ज़्यादा तो ऑब्वियस सी बात है बाकी सब सबॉर्डिनेट हो जाते थे। तो एक तरीके से जिनके पास ज़्यादा टूल्स थे, सब कुछ था, वो मास्टर्स बन गए, और जो दूसरे लोग थे जिनके पास टूल्स नहीं थे वो स्लेव्स बन गए। तो दूसरा स्टेज आ गया था स्लेवरी का। फिर तीसरे स्टेज में वो बात करते हैं फ्यूडलिज्म। अब उन्होंने बोला कि स्ले ये कैसे ख़त्म हुआ होगा जो स्लेवरी है, कि भाई एक टाइम आया होगा जब मास स्ट्रगल हुआ होगा, स्लेव्स परेशान हो गए होंगे, तो फिर फ्यूडलिज्म आ गया। फ्यूडलिज्म में क्या हुआ कि थोड़ी बहुत ज़मीनें जो ये स्लेव्स वगैरह थी, जनरेशन बाय जनरेशन उनको भी दे दी गई, तो ज़मीनों पे काम करने को इनको दे दिया गया। अब इसमें दो लोग बनते हैं फ्यूडलिज्म में, एक होता है फ्यूडल लॉर्ड, एक होता है सर्फ। फ्यूडल लॉर्ड कौन होता है? जिनकी ज़मीन होती है, और सर्फ कौन? जो उस पर काम करते हैं। तो उन्होंने शेयर कर लिया कि हाँ ठीक है तुम काम करो, तुम सिक्सटी परसेंट रख दो, हमारी ज़मीन है हमें फिर फोर्टी परसेंट दे दो।
उन्होंने कहा फिर चेंज आया होगा इसके अंदर, और ये सब जब चेंज आया तब वो बना होगा कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म का मतलब बड़ी बड़ी इंडस्ट्री, जिसके पास पैसा होगा वो पैसे लगा के इंडस्ट्री खोल लिया होगा, और जो गरीब लोग होंगे वो वर्किंग क्लास, वो वहाँ पे वर्क करेंगे। सो, जिस समय वो सब ये लिख रहे थे एटीन फोर्टीज़ के आसपास, तो स्लेव कैपिटलिज्म जो था वो लेटेस्ट फेज था ह्यूमन डेवलपमेंट का। बट Marx को लगा कि ये भी नहीं टिकेगा, ये भी आगे जाके क्या बन जाएगा, सोशलिज्म में तब्दील हो जाएगा। सोशलिज्म में क्या होगा कि आ, वही सेम चीज़ें कि कैपिटलिज्म से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, वर्कर्स को एक दिन रियलाइज़ होगा कि उनके साथ बहुत ख़राब हो रहा है और वो मास स्ट्रगल कर देंगे और सोसाइटी में सोशलिज्म आ जाएगा। आ, सब चीज़ें फिर हम सोसाइटी के हिसाब से सोचेंगे। तो जो कैपिटलिस्टिक सोसाइटी है इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाइंग प्रोसेस ऑफ एलियनेशन है। अब देखिए एलियनेशन का मतलब क्या होता है? एलियनेशन का मतलब होता है अलग हो जाना, किसी चीज़ से एलियनेट। एलियंस होते हैं ना, जैसे जादू जादू, तो क्या है वो एलियन था तो हम सबसे वो अलग था। सो एलियनेशन में क्या होगा कि एक तरीके से सेवरल लेवल पे आप अलग हो जाओगे। अब फर्स्ट जो मॉडर्न कैपिटलिस्टिक थ्योरी है इज वन वेयर ह्यूमंस जो हैं वो सबसे पहले ह्यूमंस एलियनेट कहाँ से होंगे? नेचर से। आप देख ही रहे हैं जितना जैसा जैसा कैपिटलिज्म बढ़ रहा है इंसान नेचर से अलग होता जा रहा है, नेचर से जुदा होता जा रहा है। सो, पहले लेवल पे वो नेचर से जुदा होगा, कैपिटलिस्टिक के अंत की बात कर रहे हैं, वो कैपिटलिज्म अंत कैसे होगा, तो पहले स्टेज में वो नेचर से जुदा हो रहा है, हम बिल्कुल देख रहे हैं। सेकंड वो क्या कह रहे हैं कि ह्यूमन बींग्स एक दूसरे से एलियनेट हो जाएंगे, are alienated from each other. Alienated यानी कि अब आप देखो जैसे पहले के टाइम और अब के टाइम में, पहले के टाइम पे आ, हमें अपने आस पड़ोस के सबके नाम, खानदान, सब चीज़ें पता होती थी। अभी अगर हम एक सोसाइटी में रह रहे हैं ना तो हमें ये भी नहीं पता हमारे बराबर वाले फ्लैट में जो रह रहे हैं उस फैमिली में कितने मेंबर हैं टोटल, वो भी बहुत रेयरली पता होगा हमें। तो बोल रहे हैं ह्यूमन बींग्स एक दूसरे से एलियनेट होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जो कैपिटलिज्म इंडिविजुअलाइजेज होगा, it previously collective form of social organization as a relationship get more and more market mediated. तो बोला कि यहाँ पे ना मार्केट मीडिएशन ज़्यादा बढ़ जाएगा बजाय इंडिविजुअलिज्म या इंडिविजुअल इंटरेक्शन के। तीसरा वो बोलते हैं कि जो large mass of working people है ना वो एलियनेट हो जाएगा from fruits of its labour, यानी कि इंसान अपने काम से ही अलग हो जाएगा या एक तरीके से प्रोसेस से अलग हो जाएगा। प्रोसेस से कैसे अलग हो जाएगा इंसान, कि आप ये देखिए कोई अगर वर्कर है, मान लो वो मोटरसाइकिल की फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, कोई भी हीरो होंडा उठा लो आप, तो हीरो होंडा में वो कोई भी काम कर रहा है, उसको एसिमिलेशन का करने का काम कर रहा है या सब चीज़ें कर रहा है, तो वो वर्कर ये थोड़ी कह सकता है कि वो प्रोडक्ट उसका है। अगर वो उसको हीरो होंडा बाइक खरीदनी है तो उसको मार्केट में जाके खरीदनी पड़ेगी। वो अगर उस फैक्ट्री में काम कर रहा है तो उसको हीरो होंडा दे थोड़ी ना देंगे। तो एक तरीके से उसने इतना पूरा जान लगा दी उस चीज़ को बनाने में, फिर भी वो प्रोडक्ट उसका नहीं है। तो यहाँ से एलियनेशन हो गया।
उसके अलावा workers have no control over work process itself. उसके अलावा वर्कर का वर्क प्रोसेस पे कंट्रोल नहीं है, क्योंकि क्यों नहीं है भाई? आप ये देखिए, मशीन लगी हुई है, तमाम मशीनें काम कर रही हैं, इलेक्ट्रिसिटी काम कर रही है, तो वर्कर का कंट्रोल बहुत कम हो जाता है। क्योंकि पहले आप ये देखो स्किल्ड क्राफ्ट्समैन होते थे जो अपना लेबर कंट्रोल किया करते थे, लेकिन आज के टाइम पे ऐसा नहीं है। इनफैक्ट ऑर्डर भी उनको मैनेजमेंट ही देता है कि भैया तुम्हें कितना काम करना है, कैसे करना है। अगर वो कोई ह्यूमन वर्क कर भी रहे हैं, मैनुअल वर्क कर भी रहे हैं, तो वो भी ऑर्डर पे ही कर रहे हैं ना, जो उनको ऑर्डर दिया जा रहा है। फाइनली कंबाइंड रिजल्ट क्या होगा कि ह्यूमन बीइंग्स अपने आप से ही एलियनेट हो जाएगा, अपने आप से जुदा हो जाएगा। उन्होंने कहा ये लास्ट स्टेज होगी कि इंसान ऐसा सिस्टम में खो जाएगा, ऐसा उसको दीन दुनिया का खबर नहीं रहेगा कि वो अपने आप से ही अलग हो जाएगा, अपने आप से ही जुदा हो जाएगा। सो, ये एलियनेशन के स्टेजेस होंगे। तो बर्बादी जो शुरू हुई, पहले तो हम नेचर से अलग हुए, फिर हम इन सब चीज़ों से अलग हुए और अंत में हम अपने आप से अलग हो गए। हाउएवर इवन दो जो एक ये एक्सप्लॉयटेटिव और ऑपरेसिव सिस्टम है, Marx क्या बिलीव करते हैं कि capitalism was nevertheless a necessary and progressive stage of human history. तो जैसा सब लोग कहते थे कि हाँ ठीक है, इंडस्ट्रीज आने से डेवलपमेंट हुआ, ये सब हुआ, Marx ने कभी इस बात पे भरोसा नहीं किया। उन्होंने बोला ये कभी भी ह्यूमन हिस्ट्री का प्रोग्रेसिव पार्ट है ही नहीं, क्योंकि इसने आप ये देखिए, it is nevertheless necessary and progressive state because it created a pre condition for an egalitarian future free from both exploitation and poverty, and capitalist society would be transformed by its victims, the working class. उन्होंने कहा कि क्योंकि आप ये देखिए अंत में जाके तो इसकी बर्बादी होनी है, बर्बादी इसकी करेगा कौन? जो working class है, जो एक साथ यूनाइट हो जाएगी। फ्यूचरिस्टिक बात कर रहे हैं, यूटोपियन वर्ल्ड, यूटोपियन मतलब कुछ इमेजिनरी वर्ल्ड में जा रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि वो यूनाइट कर देंगे कलेक्टिवली, फिर एक रिवॉल्यूशन आएगा जो इस सारे सिस्टम को थ्रो कर देगा और समाज में एक सोशलिस्टिक society हो जाएगी जहाँ पे हम सिर्फ सोशलिज्म की बात करेंगे। तो इस तरीके से Marx undertook an elaborate study of political, social and specially economic aspect. अब जो Marx का कंसेप्शन है इकोनॉमी का, वो बेस्ड है on the notion of mode and mode of production. अब Marx पढ़ा फिलोसफी, लॉ वगैरह उन्होंने, फिर उसके बाद उन्होंने सोशलिस्टिक जो व्यू में आए तो इकोनॉमी के बारे में भी वो लिखते हैं। आप ये देखिए Marx कितना सही बंदा था, पैदा Germany में हुआ, पढ़ाई उसने करी ब्रिटेन में, लिखता पूरी दुनिया के बारे में है, पढ़ा फिलोसफी, लिख इकोनॉमी रहा है, मतलब ओवरऑल कंप्लीट ह्यूमन बीइंग। तो Marx का कंसेप्शन था इकोनॉमी के ऊपर, वो बोलते थे economy was based on notion on modern production which stood from broad system of production associated with epoch of historical period. अब बोला कि जो था इकोनॉमी ना हमेशा से ही रही है, ऐसा नहीं है कि अभी अभी नया कंसेप्ट एमर्ज होके आया है कैपिटलिज्म के साथ। उन्होंने बोला ये हिस्टोरिकल पीरियड से चलता आ रहा है, प्रिमिटिव कम्युनिज्म में भी था, स्लेवरी में भी था, फ्यूडलिज्म में भी था, कैपिटलिज्म में भी था। और सबके अंदर आप ये देखो जो कैपिटलिज्म है it was related to या economy was related to the mode of production. General level पे अगर हम बात करें तो मोड ऑफ प्रोडक्शन क्या है कि entire way of life characteristics of an era. अब more specific level we can think of mode of production as being something like building in the sense that is consist of foundation or base and superstructure or something erected on top of the base. अब बेस क्या है या economic बेस? अब देखो सिंपली ये बोल रहे हैं कि इकोनॉमी कैसे ग्रो हुआ कि हम मान के चलते हैं हर समय हर एक लेवल पे एक ना एक बेस था, उसके ऊपर हम चीज़ें ऐड ऑन करते जाते हैं। सो economic बेस में प्राइमरी economic इंक्लूड करेगा इसमें, और वो बेस में ऐड चीज़ें कैसी होगी जब हम प्रोडक्शन करेंगे, प्रोडक्टिव फोर्सेस डालेंगे, प्रोडक्शन रिलेशंस डालेंगे। अब प्रोडक्टिव फोर्सेस का मतलब क्या है कि कौन सी फोर्स लगेगी किसी काम को करने में, जैसे कि आप ये देखो लैंड लगेगा, ऑल द मीन्स या फिर land, labour, technology, source of energy, electricity, coal, ये सब है। तो ये प्रोडक्टिव फोर्सेस हो गए। फिर प्रोडक्टिव रिलेशन का मतलब क्या है कि all the economic relationships and forms of labour organisation जो इन्वॉल्व है प्रोडक्शन में, कि जो economic रिलेशन है किसका, लेबर का, वो सब किसमें आ जाएँगे, प्रोडक्शन रिलेशन में। सो, दो चीज़ें आएँगी, एक तो नॉर्मल आपका हो गया प्रोडक्टिव फोर्सेस, फोर्सेस में सारा मटेरियल वगैरह आ गया। प्रोडक्शन रिलेशन में जो मेजरली यहाँ पे कौन इवॉल्व हो, इन्वॉल्व हो गया, जहाँ पे लेबर या ह्यूमन बीइंग इन्वॉल्व हो गया। तो ये दो स्टेजेस की बात करी। अब प्रोडक्शन रिलेशन क्या है, जिसके अंदर property relations, relationship based on ownership, means of production, ये सारी चीज़ें आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है called primitive communism, the productive forces consist of mostly of nature. कि अगर आप ये देखो प्रिमिटिव कम्युनिज्म में जाओ तो जो प्रोडक्टिव फोर्सेस थी, यानी जो चीज़ें थी जिस पे सब चीज़ें बेस्ड थी, वो सब नेचुरल थी, जैसे फॉरेस्ट, लैंड, एनिमल। और धीरे धीरे जाके कुछ रूडिमेंट्री फॉर्म ऑफ टेक्नोलॉजी आ गया। रूडिमेंट्री मतलब बहुत पुराना, जैसा simple stone tool, hunting weapon, ये सारी चीज़ें एड ऑन होना शुरू हो गई थी। उसके बाद प्रोडक्शन रिलेशन का मतलब क्या था, were based on community property, कि प्रोडक्शन रिलेशन मतलब कम्युनिटी प्रॉपर्टी जिसके अंदर इंडिविजुअल इन्वॉल्व हो जाएगा, जैसे कि individual private property did not yet exist, तो अभी तक ये नहीं आई थी प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात। अगर हम प्रिमिटिव वर्ल्ड में ही जाएँ जिसके अंदर tribal forms of hunting, gathering, ये सारी चीज़ें थी। तो ये बेसिकली उन्होंने बात करी कि इकोनॉमी का बेस जो है ना वो भी हर समय लगभग बराबर ही रहा है, दो ही चीज़ें इन्वॉल्व रहेंगी आपकी, एक तो रहेगा आपका कि प्रोडक्शन फोर्सेस कौन-कौन से हैं और एक है प्रोडक्शन रिलेशन क्या है। प्रोडक्शन फोर्सेस में बेसिकली नॉन लिविंग जो सब चीज़ें आ जाएँगी, जो मीन्स हैं जिसकी ज़रूरत है, एंड प्रोडक्शन जो फंक्शन है या प्रोडक्शन रिलेशन है, इसमें रिलेशन में आएगा कि जो उसके साथ ह्यूमन बीइंग इवॉल्व है, इन्वॉल्व है सॉरी, उस ह्यूमन बीइंग का उस चीज़ से क्या रिश्ता है, यानी कि जो मैन है, man to the material. So ये बेसिक बात करी। सो इसके आगे का पार्ट हम कवर करेंगे अपने अगले वीडियो में। So thank you so much, I will meet you all in my next video. Thank you.